Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस Video में आप साधारण ब्याज निकालना सीखेंगे। दोस्तों, अगर समय वर्ष में दिया रहता है तो आप साधारण ब्याज के इस फार्मूला का यूज करके बहुत ही आसानी से निकाल लेते होंगे। लेकिन अगर समय महीना में दिया गया हो, जैसे पाँच महीना, सात महीना, या समय दिन में दिया गया हो, जैसे दो सौ उन्नीस दिन, दो सौ बानवे दिन, तिहत्तर दिन, तो आप कैसे निकालिएगा साधारण ब्याज। तो दोस्तों, Video को ध्यान से अंत तक देख लीजिए। आप समय महीना में दिया गया हो चाहे दिन में दिया गया हो, कुछ भी में दिया गया हो, आप आसानी से साधारण ब्याज निकाल लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सीखते हैं महीना में अगर समय दिया गया हो तो उसे कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, दस हज़ार रुपये का तीन परसेंट वार्षिक ब्याज के दर से पाँच महीना का साधारण ब्याज निकालना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो रुपया रहता है, जितना रुपया ब्याज पर लिया जाता है उसे क्या कहते हैं, तो प्रिंसिपल यानी मूलधन कहते हैं। तो यहाँ पर मूलधन कितना दिया गया है, मूलधन यानी प्रिंसिपल को पी से सूचित करते हैं। यहाँ पर दस हज़ार रुपया है तो दस हज़ार यहाँ पर लिख दिए, ठीक है। उसके बाद रेट कितना है, रेट यानी दर कितना है, तो तीन परसेंट है, तो तीन परसेंट यहाँ पर लिख दिए। और समय देखिए, टाइम यानी टी से सूचित करते हैं, समय कितना है तो पाँच महीना है, महीना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, तो इसको हम वर्ष में बदल देंगे। तो देखिए इस समय अगर महीना में दिया गया हो तो उसे वर्ष में बदलने के लिए क्या करते हैं, तो उसमें बारह से भाग कर देंगे। अगर महीना में दिया गया हो तो उसमें अगर बारह से भाग कर देंगे तो वह वर्ष में बदल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच दिया गया है तो इसमें हम बारह से भाग कर देते हैं तो वह क्या वर्ष में बदल जाएगा, यानी पाँच महीना को वर्ष में क्या कहेंगे, तो पाँच बटा बारह वर्ष कहेंगे, ठीक है। अब देखिए साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है, तो एस आई बराबर होता है, एस आई बराबर मूलधन, मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ होता है, ठीक है। तो इसी फार्मूला पर यहाँ पर रख देंगे तो आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो यहाँ पर मूलधन कितना है, तो दस हज़ार है, तो यहाँ पर दस हज़ार लिख दिए, गुने दर, दर कितना है तो तीन है, तीन परसेंट है, तो तीन यहाँ पर लिख देंगे, और गुना समय कितना है, तो यहाँ पर देखिए वर्ष में हमेशा यहाँ पर समय लिखना है। अगर महीना में दिया रहेगा तो उसे वर्ष में चेंज कर दीजिएगा, उसमें बारह से भाग करके, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच बटा बारह लिखेंगे और बाटा में कितना है तो सौ है, तो सौ लिख दिए। अब देखिए यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए दस हज़ार का दस हज़ार यहाँ पर लिख दिए, गुने तीन का तीन लिख दिए, इस पाँच को ऊपर ही रख लेंगे और बाटा में है सौ, और ये देखिए यह बारह, बारह क्या हो जाएगा तो नीचे आ जाएगा, बारह सौ के साथ गुना में आ जाएगा, ठीक है। आप समझ रहे होंगे क्योंकि जब ये क्या है तो भाग में है तो ये नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए दो जीरो से यहाँ पर दो जीरो कट जाएगा और तीन से बारह चार मरतबे कट जाएगा, और चार से देखिए सौ कितने मरतबे कटेगा, तो चार एकम चार, और चार से चार दूना आठ और चार पचे बीस, तो पच्चीस मरतबे कट गया। अब देखिए बच क्या गया, तो यहाँ पर पच्चीस बच गया और यहाँ पर पाँच बच गया, तो पच्चीस में पाँच से गुना कर देंगे तो पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो यही आपका क्या निकल कर आ गया, तो साधारण ब्याज यानी एस I निकल कर आ गया, ठीक है। दस हज़ार रुपये पर तीन परसेंट वार्षिक दर से अगर पाँच महीना तक अगर रुपया रखेंगे तो एक सौ पच्चीस रुपये का साधारण ब्याज देना होगा। तो दोस्तों इसी तरीके से अगर महीना में दिया गया हो तो उसका क्या करना है, तो आपको वर्ष में बदल देना है, उसमें बारह से भाग करके, ठीक है, और उसका साधारण ब्याज निकाल लेना है। तो चलिए अब हम लोग सीखते हैं अगर समय दिन में दिया गया हो तो उसे कैसे निकालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है पंद्रह हज़ार रुपये का चार परसेंट वार्षिक ब्याज के दर से दो सौ उन्नीस दिन का साधारण ब्याज निकालना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पी यानी प्रिंसिपल कितना दिया गया है, तो पंद्रह हज़ार रुपया दिया गया है। दर यानी रेट कितना दिया गया है, तो रेट बराबर है चार परसेंट, और समय, समय यानी टाइम बराबर कितना है, तो दो सौ उन्नीस दिन है, ठीक है। तो जब भी दिन में समय दिया रहेगा ना, दिन में, तो क्या करेंगे, तो उसे वर्ष में बदलने के लिए तीन सौ पैंसठ से भाग कर देते हैं। तो देखिए दो सौ उन्नीस का दो सौ उन्नीस लिख देंगे और इसमें तीन सौ पैंसठ से भाग कर देंगे, तो यह क्या हो जाएगा, तो वर्ष में बदल जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये कितना से कटेगा, तो तिहत्तर से कटेगा, तिहत्तर से तीन मरतबे कटेगा और तिहत्तर से पाँच मरतबे तीन सौ पैंसठ कटेगा, यानी कितना आ गया, तो तीन बटा पाँच वर्ष आ गया, ठीक है। तो इसी तरह से अगर दिन में दिया रहेगा तो उसे तीन सौ पैंसठ से भाग करके वर्ष में बदल देना है। देखिए जब भी यहाँ पर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो इसी के अराउंड में पूछा जाता है, जैसे तिहत्तर दिन दिया रहेगा या एक सौ छियालीस दिन दिया रहेगा या दो सौ उन्नीस दिन दिया रहेगा, दो सौ बानवे दिन या तीन सौ पैंसठ दिन दिया रहेगा, ठीक है। तो क्या करेंगे, तो उसको सब में तीन सौ जितना समय दिया रहेगा उसमें तीन सौ पैंसठ से भाग कर देंगे और उसे वर्ष में बदल देंगे। जैसे तिहत्तर दिन के लिए याद रखिएगा वर्ष में एक, एक बटा पाँच वर्ष होता है, एक सौ छियालीस दिन के लिए दो बटा पाँच वर्ष, दो सौ उन्नीस के लिए तीन बटा पाँच वर्ष, दो सौ बानवे के लिए चार, दो सौ बानवे के लिए चार बटा पाँच वर्ष और तीन सौ पैंसठ के लिए एक वर्ष होता है, क्योंकि तीन सौ पैंसठ में जब तीन सौ पैंसठ से भाग करेंगे तो एक ही आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप समझ गए होंगे, दिन में अगर जितना भी समय दिया रहेगा उसमें तीन सौ पैंसठ से भाग कर देना है और उसे वर्ष में बदल देना है। उसके बाद साधारण ब्याज यानी एस I का जो फार्मूला होता है इसी पर रख देना है तो आपका आंसर आ जाएगा। जैसे साधारण ब्याज का क्या फार्मूला होता है, तो P into R into T बटा सौ, ठीक है, यानी मूलधन गुने दर गुने समय बटा सौ, यही होता है फार्मूला। तो देखिए P यानी मूलधन कितना दिया गया, तो पंद्रह हज़ार, तो यहाँ पर पंद्रह हज़ार लिख देंगे और गुना है तो गुना लिख दिए, आर यानी रेट कितना है तो चार परसेंट है तो यहाँ पर चार लिख दिए और गुना, और टी, टी कितना है तो तीन बाटा पाँच है, तीन बाटा पाँच है तो तीन जो ऊपर रहेगा उसको नीचे ऊपर लिख दीजिएगा, ठीक है, और बाटा में जो पाँच है उसको नीचे लिख दीजिएगा पाँच, ठीक है, और गुना में सौ कितना है, बाटा में सौ है तो यहाँ पर सौ लिख दिए। अब देखिए दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा और पाँच से देखिए यह कटेगा तो पाँच से पाँच तीन पंद्रह और जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए गुना कर दीजिए तो चार चार तीन बारह हो जाएगा और बारह में तीन से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो बारह तीन छत्तीस हो जाएगा और एक जीरो है तो एक जीरो यहाँ पर बढ़ जाएगा। तो देखिए तीन सौ साठ रुपया साधारण ब्याज आपका निकल कर आ गया है। तो दोस्तों इस तरह से अगर जितना भी समय दिया रहेगा दिन में उसे वर्ष में बदलने के लिए तीन सौ पैंसठ से भाग कर देंगे और इसी फार्मूला में आप रख देंगे तो आपका साधारण ब्याज आसानी से निकल कर आएगा। I hope दोस्तों आप समझ गए होंगे कि अगर समय महीना में दिया हो चाहे दिन में दिया हो तो उसे कैसे आप साधारण ब्याज निकालेंगे। तो दोस्तों Video अच्छा लगा तो Video को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही Video आपको रेगुलर मिलती रहे।